दोस्तो 30 एकड में फैला हुआ शेक जैद ग्रेंड मॉस्क का कंस्ट्रक्शन 1994 से 2007 में हुआ कंस्ट्रक्शन में सीरियन आर्किटेक्ट और इटेलियन कॉंट्रेक्टर्स के लिडर्शिप में 38 कॉंट्रेक्टिंग कंपिनीज और 3000 से भी ज्यादा वर्कर शामिल थे ज्यादा तर मॉस्क के कंस्ट्रक्शन और डिजाइन में नैचरल मिटिरियल्स का इस्तमाल हुआ है ताकि स्ट्रक्शर लॉंग लास्टिंग रहे है इन में मार्बिल स्टोन, गोल्ड, सेमी प्रिशियस स्टोन्स, क्रिस्टल्स और सेनमिक का इस्तमाल हुआ है कारीगर और मेटीरियल्स सीरिया, इंडिया, इटैली, जर्मनी, टर्की, पाकिस्तान, मुलेशिया, एरान, चाइना, युनाइट किंग्डम, न्यूजीलेंड, नॉर्थ मेसे डूनिया और यूएई से इंपोर्ट किया गया मॉस का मेन प्रेयर हॉल 40,000 लोगों को एक साथ एकॉमोडेट कर सकता है मॉस के मेन प्रेयर हॉल में लगाए गया कार्पेट, दुनिया का सबसे बड़ा कार्पेट माना जाता है जिसे इरानियन आर्टिस्ट अली खालिकी ने डिजाइन किया कार्पेट का एरिया 5627 स्क्वेर मिटर है और इसका वजन 35 टन है और इसे बनाने में 1200 से 1300 आर्टिस्ट को लगबग 2 साल लग गए है ग्रेंड मॉस में साथ इंपोर्टेट जुमर है जिसे एक जर्मन कंपनी फॉर्टीज ने बनाया है जिसका डाया 10 मिटर और उचाई 15 मिटर की है मॉस के एंट्रेंस और इग्जित में बहुत ही एंटिक अरबिक शॉपिंग सेंटर है जिसमें ओल्ड एरब थीम्ड आइटम्स मिलते हैं मोस्ली डेकॉरेशन और प्रॉपिंग परपस के लिए बीन ओड्रियू जिस्षान एकरम ऑफसीम व को बीदेछ थ 영상 में प्रॉपिंग्स से जिस्वान पति सरी चंहाँ प्रॉपिंग से अ कि मॉस्पिंग स्से कहिं प 144.